अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, सबसे यूज़फुल वीडियो होने वाली है ये। अभी तक मैंने अपने चैनल पे जो भी वीडियोस अपलोड किए हैं सबसे काम की वीडियो, हालांकि कोई मैथ इसमें डिस्कस नहीं होगा, लेकिन इसमें मैं आपको वो रास्ता बताऊंगा जिस रास्ते पे चल के आप लोग मैथ सीखोगे। सुनने में काफ़ी अजीब लग रहा है, ECAT के टेस्ट की तैयारी करवा रहा हूँ और मैथ सीखने की बात कर रहा हूँ। सब चीज़ें बताऊंगा, Introduction बड़ा इंपॉर्टेंट है, कोई भी चीज़ स्किप नहीं करना, आपका नुकसान होगा, कोई और इस वीडियो को देखेगा वो मुझसे पढ़ लेगा, मेरा कोई नुकसान नहीं है, आपका नुकसान होगा। कुछ स्किप नहीं करना। मैंने चैप्टर्स भी ऐड किए हैं, आप देख सकते हो किन किन टॉपिक्स को मैंने डिस्कस करना है इस वीडियो के अंदर, लेकिन पूरी बात सुनो, बहुत फायदा होगा आपको। ये बातें कोई नहीं आपको बताएगा, लिटरली कोई नहीं बताएगा, ये बात आपको भी अंदाजा हो नहीं सकता, लेकिन वाकई कोई नहीं बताएगा आपको। सुन लो गौर से। जब भी ECAT का टेस्ट होता है, कोई भी टीचर, कोई भी इंस्टीट्यूशन आपको ECAT की तैयारी करवाता है तो उसका मेन फोकस ECAT का टेस्ट होता है। अब उसके लिए शॉर्टकट भी बता रहा होता है, उसके लिए एमसीक्यूज भी बता रहा होता है, हर चीज़ चल रही होती है, जो कि गलत नहीं है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन जब मैं ECAT का टेस्ट करवाता हूँ, ये पहले भी ऐसे ही करता था, लेकिन ये थोड़ा डिफरेंट है, अब थोड़ा डिफरेंट होने वाला है, इसलिए सुन लो कि ये डिफरेंट क्यों है जो मैंने पुराने जितने ECAT के course करवाए हैं। भाई मेरा पहले भी फोकस था और अब खास तौर पे यह है कि भाई ECAT का टेस्ट मेरा फोकस नहीं है इस टेस्ट के, आ, इस course के अंदर। अब ECAT का फोकस क्यों नहीं है ECAT का टेस्ट, उसकी वजह यह है कि यार आ, मेरी ये थ्योरी है कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में जो मैथ सिंध बोर्ड का खास तौर पे बच्चा पढ़ता है उस मैथ का कोई लेवल नहीं है। एक तो उसको टॉपिक कम करवाए जाते हैं, जो टॉपिक वो करता है उसके भी क्वेश्चन सॉल्व करवाते हैं, कॉन्सेप्ट कोई शायद ही डिस्कस कर लेगा, प्लस वो खुद टॉपिक कम करता है क्योंकि आपका पेपर पैटर्न ऐसा माशाल्लाह बेहुदा है कि आप कितने चैप्टर्स को उसके, अच्छा मैं भी रिकमेंड करता हूँ, एंड पे आके मैं बच्चों को बोलता हूँ फलाना चैप्टर छोड़ दो, फलाना चैप्टर छोड़ दो। उसकी वजह है कि नंबर लेना एंड पे फोकस होता है, लेकिन ये कोई रिकमेंड तो नहीं की जाती ना कि चैप्टर छोड़ दो, ये तो मतलब बहुत ही गलत बात है। लेकिन आपका पेपर पैटर्न ऐसा है कि आप चैप्टर छोड़ भी सकते हो, आपके सत्तर अस्सी नब्बे आराम से नंबर भी आ सकते हैं। ये बच्चा जब university में जाता है और जब वो university की मैथ पढ़ता है तो वहां जाके घुटने टेक देता है। खास तौर पे कैलकुलस इतनी इंपॉर्टेंट होती है, उसको कख नहीं पता कैलकुलस से रिलेटेड, उसको इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन के कॉन्सेप्ट नहीं पता, बाकी कितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उसको कुछ नहीं पता। अगर उसने ECAT का टेस्ट भी किया हुआ तो उसने मेन फोकस उसका एमसीक्यू सॉल्व करना था, मेन फोकस शॉर्टकट था उसका, उसने वही चीजें की हैं। अच्छा कितने ऐसे बच्चे आते हैं सर इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बता दें, भाई आपके लिए नहीं है ये course, कोई इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं, सारे पढ़ेंगे भाई इसके अंदर। मैथ सिखानी है, दो महीने का course है, लेकिन ये दो महीने का नहीं है, ये पांच महीने का course है, क्योंकि मैं हफ्ते में पांच क्लासेस ले रहा हूँ डेढ़ डेढ़ घंटे की, और जब ऑनलाइन क्लास होती है ना तो उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई टाइम पास नहीं हो रहा, कोई बच्चे कॉपी नहीं कर रहे, जस्ट स्क्रीनशॉट लिया नेक्स्ट टॉपिक पे चले गए। मैंने कराची में जो नाम निहाद काफी बड़े बड़े सेंटर्स हैं उसमें एक जगह पढ़ाया था, उनका Schedule क्या था कि हफ्ते में एक सब्जेक्ट को तीन घंटे दिए जाते थे। उन तीन घंटे में भी आधा पौना घंटा निकाल दो, ब्रेक बच्चों को चाहिए, स्टार्टिंग में दस मिनट, एंड पे दस मिनट ज़ाया हो गए। ढाई घंटे की क्लास में भी डेढ़ घंटे की क्लास होती थी, बीच में बच्चे कॉपी कर रहे हैं। तो ये समझ लो कि इस course में पांच क्लासेस हो रही हैं डेढ़ डेढ़ घंटे की, तो उसका मतलब कुछ अलग ही पढ़ने वाले हो आप लोग। तो दो महीने नहीं देखना। देखो मेरा फोकस होता है जब भी ECAT का टेस्ट होता है तो मैं मेरा फोकस होता है बच्चों को मैथ सिखाना। उसकी वजह यह कि भाई ECAT का टेस्ट हो गया, एनएडी का ECAT का टेस्ट कोई बहुत मुश्किल नहीं है भाई, पच्चीस नंबर है मैथ के। आपको जितने भी आप सेंटर्स आपको कोचिंग नजर आते हैं वो करवा देंगे तैयारी, कोई बड़ी बात नहीं है पच्चीस नंबर की तैयारी करवाना मैथ की। लेकिन असल बात है कि हो गया टेस्ट क्लियर, आगे आप एनईडी में चूज कर लिया आपने फील्ड, फॉर एग्जांपल मैकेनिकल, अब क्या करोगे, क्या गेम प्लान है, अब क्या करना है आपने आके, क्या घुटने टेक दोगे? बेसिक आपकी क्लियर नहीं है, फर्स्ट सेकंड ईयर खासतौर पर सिंध बोर्ड के जो बच्चे ने पढ़ी है वो कोई उसका कोई लेवल नहीं है कि आप यूनिवर्सिटी में जाके पढ़ोगे, कॉन्सेप्ट आपके वीक है। तो मेरा फोकस क्या होता है कि भाई Math Seekho यहाँ पे। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में ज्यादातर बच्चे तफरी कर देते हैं, ये तीन चार महीने होते हैं आपकी यूनिवर्सिटी से पहले जिसमें आप मैथ सीख सकते हो, उसके बाद आप इंटरमीडिएट की मैथ नहीं सीख पाओगे, आप दोबारा कभी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की बुक नहीं खोलोगे, कभी भी ना आपका दिल चाहेगा ना आपको टाइम मिलेगा खोलने का। तो ये वो वाहिद मौका है जिसमें आप first year second year combine सारे कॉन्सेप्ट सीख सकते हो, दोबारा आप कभी नहीं सीख पाओगे, कॉन्सेप्ट वीक होंगे आपके, आगे जाके फंसोगे इंटीग्रेशन में, ट्रिग्नोमेट्री में, डिफरेंट टॉपिक्स हैं जिसमें आप फंस जाओगे। तो मेरा मेन फोकस होता है Math Seekho, जैसी मैथ सीख जाओगे ECAT की तैयारी खुद ही हो जाएगी। ECAT पे फोकस नहीं करो, मैथ सीखोगे खुद ही ECAT की तैयारी हो जाएगी, खुद ही एमसीक्यू सॉल्व करना आएगा, और ऑब्वियसली एमसीक्यू सॉल्व करवाऊंगा, डिटेल में सारी बातें बताऊंगा आपको। तो मेन फोकस आपने क्या रखना है कि मैथ सीखनी है। तो अब मेरा टारगेट तो एनईडी के बच्चे हैं, लेकिन कोई फास्ट का बच्चा है, कोई किसी ने नस्ट में अप्लाई करना है, किसी ने प्यास में करना है, किसी ने हबीब, कोई भी बच्चा जो है भाई आपका एंट्री टेस्ट हो गया है या फॉरन होने वाला है, आपको लगता है कि यार ये course तो काफी let start हो रहा है, भाई ये course ECAT का नहीं है सिर्फ, इसमें मेन मकसद मैथ सिखाना है। तो ये course आपके लिए है, आप करोगे तो आपको फायदा होगा चार साल में। इवन अगर आप IT field में जाते हो, मैथ इतना इंपॉर्टेंट है, अगर आपको मैथ नहीं आता आप फंस जाओगे। तो ये मैं मैथ की अहमियत बता रहा हूँ जो इस course में डिस्कस होनी है, तो आपको जरा फोकस मेरा समझ आ गया। पांच साल मैंने लगा दिए हैं अपनी जिंदगी के, बहुत से मुझे इसके नुकसान भी हुए हैं, कुछ मेरी अपनी सुस्ती भी है, जो भी रीजंस हैं, लेकिन पांच साल के अंदर मैंने मैथ प्रॉपर सीखी है। बहुत सी एग्जाम्पल मैं दे सकता हूँ। ट्रिग्नोमेट्री मेरा फेवरेट है, उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है कॉट इनवर्स माइनस वन। कितने ऐसे टीचर्स आप देखोगे इसका आंसर माइनस फोर्टी फाइव बता रहे होते हैं, हालांकि वन थर्टी फाइव आंसर है। बताना ये चाह रहा हूं कि कितने मुश्किल टॉपिक है, उसके कॉन्सेप्ट मेजोरिटी टीचर्स को भी नहीं आ रहे होते। ये बात सुनने अजीब लगेगी लेकिन फैक्ट है, आ, बड़ा मुश्किल सीन है ये। तो मैंने अपना टाइम लगा के प्रॉपर कॉन्सेप्ट सीखे हैं और आ, बाकी सीखे हैं। तो अब वो वक्त है कि मैं ये आप लोगों को सिखाने लगा हूं। जो भी मैंने सीखा है इंटरमीडिएट लेवल के ऊपर, मैं आपको बताऊंगा अभी इसके अंदर मैं क्या-क्या पढ़ाने वाला हूं। अभी जस्ट मैं Introduction आपको दे रहा हूँ। ये मैंने अपने पास लिखी हुई चीजें कि कोई चीज मिस ना हो, मैं आपको डिटेल में हर चीज बता दूं इसमें।
तो जो आपका मकसद है ना वो university नहीं होना चाहिए, सॉरी आपका मकसद ECAT का टेस्ट नहीं होना चाहिए। आपका मकसद है कि भाई आपने ऐसा ऐसी प्रिपरेशन करनी है जो university में आपको काफ़ी काम आएगी, और जब ऐसी प्रिपरेशन कर लोगे ECAT आपका खुद ही इंशाल्लाह निकल जाएगा, कोई मसला नहीं होगा। सब चीज़ें मैं आप लोगों को इसमें बता दूंगा। आ, उसके बाद आ, ये वाहिद course होने वाला है जिसमें जो मैं फीस का ऑप्शन मैंने पहले कभी नहीं दिया, कि मैंने डिस्काउंट बच्चों को दिया हुआ है कि course स्टार्ट होने से पहले अगर फीस पे करोगे या बाद में करोगे तो आपको फर्क नजर आएगा। तो फीस भी मैं प्रॉपर डिस्कस करूंगा इसके अंदर। वीडियोस में चैप्टर्स मैंने ऐड किए हैं, लाजमी उसको देख लेना। चैप्टर्स में आपको नजर आएंगे कि आ, आ, इसमें आप लोग क्या सीखोगे, कौन कौन सी लेवल की मैथ सीख रहे हो, Parhane ka Tareeqa मेरा क्या होगा, किस university को टारगेट करेगा मेनली, वैसे तो हर university के बच्चों के लिए है, Schedule क्या होगा, फीस इसमें क्या है, डिटेल में हर बात मैंने डिस्कस करनी है। भाई दो महीने का course है, 20 जून से लेकर 20 अगस्त तक है। राउंड टू NED को मेनली टारगेट कर रहा है, बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन आ, ये दो महीने का दिखने में लग रहा है, लेकिन ये पांच महीने का इसको कह लो। बहुत क्लासेस मैंने रखी हुई है इसके अंदर। दो महीने में प्रॉपर पूरा हमने Schedule बना के मैथ सीखनी है इसके अंदर। सबसे पहले टॉपिक पे आ जाओ कि यार आप इसमें कौन सी मैथ सीखोगे। बच्चों फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर जिसको इंटरमीडिएट कहा जाता है उसकी लेवल की आप मैथ सीखोगे। दो पोर्शन होते हैं, फास्ट और नस्ट में, तो आपको आइडिया होगा। एक बेसिक एक बेसिक मैथ होता है, एक एडवांस मैथ होता है। दोनों मैथ आपने, ये बाय the way मैंने न्यू लिया हुआ है course के लिए, मैंने कहा अच्छा माइक्रोफोन लेंगे ना, अच्छा तो नहीं है, खैर अट्ठाईस सौ का था, लेकिन बहरहाल पहले मैं माइक्रोफोन यूज़ नहीं करता था, वैसे ही मोबाइल से रिकॉर्ड करता था। खैर कहाँ पे निकल गए। और दूसरी बात, ये कैलेंडर है, अगर आपको नजर आएगा ये कैलेंडर है, मैंने उसको फाड़ ज़ाया हो गया था, मार्च अप्रैल का था, क्या रखना है उसको, मैंने पेज बना लिया। तो पेज भी ज़ाया नहीं करना बाय the way, कोई भी पेज मिले मैथ कर लो उसके ऊपर, कुछ भी लिख लो, ज़ाया ना करो उसको। ये भी एक मैंने आपको लेसन दे दिया। बहरहाल क्या लर्न करना है आपने भाई, इंटरमीडिएट की मैथ आप सीखोगे, इसमें बेसिक पोर्शन आपका कवर होगा जो आपने कुछ मैट्रिक में भी सीखा था, एडवांस भी पोर्शन आपका पूरा डिटेल में डिस्कस होगा। First year second year math की जो बुक है, चाहे वो सिंध बोर्ड की हो, चाहे वो पंजाब बोर्ड की हो, चाहे वो फेडरल बोर्ड की हो, चाहे वो केपी के बोर्ड की हो, सारी मैथ के टॉपिक्स मैंने सारी बुक में जितने भी मैथ के टॉपिक है वो सब कवर होंगे। ये सिर्फ सिंध बोर्ड के बच्चों के लिए नहीं है, कोई पंजाब बोर्ड के बच्चों के लिए नहीं है, ये ओवरऑल मैंने तभी बताया था मैथ सिखानी है मैंने आपको इसके अंदर। तो जितने भी टॉपिक्स इस लेवल पे डिस्कस हैं, और अगर आप बाहर की दुनिया में जाओगे इस लेवल पे जो टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं उससे ज्यादा ही आप सीख रहे हो, तो बहुत कुछ सीखने वाले हो आप लोग इसके अंदर। आ, इसी तरीके से जो फर्स्ट ईयर की सिंध बोर्ड की न्यू मैथ की बुक आई थी उसके सारे टॉपिक इसके अंदर इंक्लूड हैं। जो सेकंड ईयर की न्यू बुक आने वाली है नेक्स्ट ईयर जो भी सेशन होगा उसके टॉपिक भी मैं डिस्कस कर रहा हूं, जो टॉपिक हमने university के थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में सीखे थे, पार्शियल डिफरेंशिएशन या बाकी चीजें सारी, वो आप लोग इस course में सीखोगे। तो जो अपकमिंग बुक है उसके टॉपिक भी सीख लोगे। इसका मतलब ये ECAT का course जो है ये आपका काफी काम का आने वाला है, आप इसमें कुछ मिस नहीं करने वाले।
दूसरा टॉपिक जो है कि मेरे Parhane ka Tareeqa क्या होता है। देखो, जब भी मैं कोई पढ़ाता हूँ टॉपिक, सबसे पहले टॉपिक की रीजन बताता हूँ कि क्यों पढ़ रहे हो आप। सिलेबस बढ़ाने के लिए टॉपिक नहीं है, रीजन है इसकी, किसी रीजन के तहत आप इस टॉपिक को पढ़ रहे हो। उसके बाद हम उस टॉपिक के बारे में एक्सप्लेनेशन, अ, देखते हैं कि यार अच्छा क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ, किस तरीके से आप कोई भी फिनोमिना परफॉर्म कर रहे हो, कोई भी फॉर्मूला, उससे रिलेटेड फिर आप एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे होते हैं, डिटेल में डिस्कशन चल रही होती है। सबसे पहले तो मकसद क्लियर कर लिया ना क्यों टॉपिक पढ़ रहे हो, उसके बाद फिर उससे रिलेटेड सारी बातें हम डिस्कस कर रहे होते हैं, एग्जाम्पल डिस्कस कर लिए। अच्छा, उसके बाद ये समझ लो कि, अ, वर्कशीट में बच्चों को देता हूँ हर लेक्चर की, वर्कशीट में कुछ एमसीक्यूज होते हैं उस लेक्चर से रिलेटेड, उसको आप सॉल्व करते हो। फिर चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, चैप्टर वाइज एमसीक्यूज होते हैं, पूरे चैप्टर के एमसीक्यूज, उनको मैंने by the way video record की हुई है, या शायद मैं ऑनलाइन जो भी सिस्टम होगा बाद में बता दूंगा। एमसीक्यूज अलग मैं आप लोगों को सॉल्व करवाऊंगा, ये नहीं कि एमसीक्यूज दे दूंगा सॉल्व करो जो मसला पूछ लो, पूरे एमसीक्यूज सॉल्व करवाऊंगा। और एमसीक्यूज का मतलब हर चैप्टर से 100 एमसीक्यूज ले लिए, 120 ले लिए, 150 ले लिए, काफी डिटेल में एमसीक्यूज में डिस्कस होंगे। प्लस शॉर्टकट जो यूजफुल वाली हैं, बहुत सी शॉर्टकट मार्केट में है भाई, कोई फायदा नहीं होगा इतना याद करने का, जो काम की ट्रिक है वो बताऊंगा मैं आपको ताकि वाकई फायदा हो उससे। कैलकुलेटर के बगैर किस तरीके से सॉल्व करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। मैं जितनी कैलकुलेशन करता हूँ कैलकुलेटर के बगैर करता हूँ, साथ साथ बता देता हूँ कि ये ट्रिक है, इस तरीके से करो, कैलकुलेशन फास्ट हो जाएगी आपकी, सारी बातें इसमें डिस्कस होंगी। तो अगर आप एनईडी के बच्चे हो वहां तो कैलकुलेटर अलाउ है, लेकिन अगर आप ऐसी यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हो जिसमें कैलकुलेटर नहीं है तो आप लोगों के लिए भी ये बेस्ट है, आप लोगों को डिटेल में बातें डिस्कस हो रही होंगी इसके अंदर कि कैलकुलेटर के बगैर कैसे करोगे। नेक्स्ट टॉपिक है कि यार किस, अच्छा एक और चीज कि ये जो आपकी क्लासेस होंगी ना, आ, इसके बाद ऑनलाइन क्विजेज होंगे। फॉर एग्जाम्पल चैप्टर आपका क्लियर हो गया, चैप्टर आपने पूरा पढ़ लिया, उसके बाद ऑनलाइन क्विज होगा, उसका 50-60 एमसीक्यूज होंगे, उसको आप सॉल्व करोगे। क्लासेस जो है वो हमारी जूम पे हुआ करेंगी, जूम पे ऑनलाइन क्लास होगी, लाइसेंस मैंने खरीदा हुआ है, कोई आपका मसला नहीं होगा उसके अंदर कि यार 40 मिनट बाद मीटिंग ऑफ, प्रॉपर 1.5 घंटे की क्लास हुआ करेगी। रिकॉर्डिंग भी मैं दूंगा, लेकिन यार रिकॉर्डिंग मैं प्रेफर करूंगा लाइव क्लास लो, क्योंकि रिकॉर्डिंग जूम काफी लो क्वालिटी में करता है, उसमें मेरा कोई इख्तियार नहीं है, लेकिन समझ आ जाएगा। ऐसा है कि अगर आपका टॉपिक मिस हो गया तो आप रिकॉर्डिंग से कवर कर सकते हो उसमें। तो लाइव क्लासेस होंगी, लेकिन साथ साथ, अ, रिकॉर्डिंग भी आपको मिलेगी। रिकमेंड मैं लाइव करूंगा भाई, मकसद ये है कि आप लोग सवाल आके मुझसे पूछो। नेक्स्ट टॉपिक है भाई कि किस यूनिवर्सिटी को टारगेट करेगा। मेन टारगेट जो है मैंने बताया कि असल में तो मैथ सिखानी है, लेकिन जब आप ये सीख लोगे, पूरा course कर लोगे, तो किस किस यूनिवर्सिटी का आप ECAT test दे सकते हो। मेन फोकस तो मेरा एनएडी का राउंड 2 है। राउंड 2 अगस्त के मिड में होगा, तब तक हमारा first year second year detail में कंप्लीट हो चुका होगा। अगर आप डायरेक्ट राउंड 2 में भी दे सकते हो, अगर आप राउंड 1 में भी देना चाह रहे हो, दोनों राउंड में दे दो तो बेस्ट है। अगर आप राउंड 1 में दोगे एनएडी के तो तब तक हमारा तकरीबन फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो चुका होगा। तो सेकंड ईयर आपने ऑलरेडी किया हुआ होगा, फर्स्ट ईयर मैं पहले करवाऊंगा, तो राउंड 1 में भी आप देने के काबिल हो जाओगे। लेकिन मेन फोकस है राउंड 2 को, एनएडी को। अब एनएडी का मतलब सात एनएडी में मतलब अगस्त के मिड में और जो universities के होते हैं, दाऊद universities का हो गया, मेहरान का टेस्ट हो गया, बाद में फिर केयू का टेस्ट आता है, मतलब सारी universities आपकी कवर हो जाएंगी। अगर आप फास्ट के बच्चे हो, नस्ट के बच्चे हो, देखो नस्ट का तो सीरीज 4 का टेस्ट, अ, जुलाई में होगा, डेट एग्जैक्ट नहीं पता आपको। फास्ट में जो है वो भी मेरे ख्याल में दस पंद्रह जुलाई इसमें फास्ट का टेस्ट हो रहा होगा। तो मेनली नस्ट फास्ट की तैयारी इसमें आपकी नहीं हो पाएगी क्योंकि course let start हो रहा है। लेकिन मैंने पहले course किया था नस्ट फास्ट के लिए, उसकी रिकॉर्डेड लेक्चर्स मेरे पास मौजूद हैं, वो course भी पूरा रिकॉर्डेड था। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, तो वो हम वहां से भी पढ़ सकते हैं। प्लस आप ये लाइव भी क्लासेस मुझसे ले सकते हो, तो वो आप लोग डिस्कस कर लेना, मैं आप लोग को बता दूंगा। लेकिन मेन फोकस मैंने आपको बता दिया कि अगर आप नस्ट फास्ट के भी हो फिर भी आप ये course करो, क्योंकि university में काफी काम के आने वाली हैं बातें। जो आप Math Seekhoge वो आपको university life में काफी काम आएगा। तो that's why आपका एंट्री टेस्ट हो गया है, होने वाला है या दो महीने बाद होगा, सबके लिए ये सूटेबल है। लेकिन मेन फोकस मैंने आपको बताया कि एनएडी की तैयारी इसमें हो रही होगी। अच्छा, इसी तरह प्यास का जो है वो भी राउंड टू आपका तीस मेरे ख्याल में तीस जुलाई की डेट आई है, कंफर्म कर लेना, थोड़ी मिस्टेक हो सकती है, लेकिन जुलाई के एंड में ही है प्यास का, तो प्यास के लिए भी हो सकता है। फर्स्ट ईयर आपकी कंप्लीट हो जाएगी, अगेन थोड़ा बहुत रह जाएगा। तो ये मैंने आपको बता दिया कि रिकॉर्डेड वाला course है, उससे भी आप लोग कवर कर सकते हो, आप लोग मुझसे डिस्कस कर लो। उसके बाद आ, एक और टॉपिक है आ, जो डिस्कस करूंगा, वो Schedule क्या होगा इसका। भाई देखो, ऑनलाइन क्लासेस हैं, रिकॉर्डिंग तो बेशक मिल जाएगी, लेकिन रिकमेंड ये किया जाएगा ऑनलाइन पढ़ो। ऑनलाइन मंडे से लेके फ्राइडे तक, डेज पांच होंगे हफ्ते के अंदर, वो आगे पीछे थोड़े हो सकते हैं। मे बी मैं मंडे से थर्सडे ले लूँ, फिर सैटरडे को पढ़ा दूं। लाइक अभी तो मैंने ये डिसाइड किया मंडे से लेके फ्राइडे। डेज चेंज हो सकते हैं, टाइमिंग चेंज नहीं होगी। टाइमिंग क्या है, दोपहर साढ़े तीन से लेके पांच बजे तक, ये डेढ़ घंटे है। टाइमिंग दोबारा चेंज नहीं होगी क्योंकि हर बच्चा अपने हिसाब से टाइमिंग चाहेगा। जब इतना इंपॉर्टेंट चीज आप सीख रहे हो तो आपको अपना Schedule खुद बनाना है और इसके लिए टाइम निकालना है। प्लस अगर किसी दिन फॉर एग्जाम्पल मंडे ट्यूसडे को आप बिजी हो तो मंडे ट्यूसडे को रिकॉर्डिंग देख ली, वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे में आपने सीखा, प्लस जो रिकॉर्डिंग में देखा था नहीं समझ आया तो लाइव क्लास में आपने पूछ लिया। इस तरीके से आपको Schedule बनाना है। तो डेज शायद मैं चेंज कर दूं, वैसे तो मंडे से फ्राइडे ही है, अच्छा रहता है, लेकिन डेज शायद चेंज हो सकते हैं, पांच कोई भी और दिन हो सकते हैं, लेकिन टाइमिंग यही रहेगी साढ़े तीन से लेके पांच बजे तक। लाइव क्लासेस हैं, जूम के ऊपर हैं। और आखिरी चीज है कि भाई फीस क्या है और रजिस्ट्रेशन क्या है, ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। मैंने आपको बताया ये दो महीने का course नहीं है, ये पूरे पांच महीने का course है। आप इस चीज को जहन में रखो। तो जाहिर सी बात है फीस उस हिसाब से होगी, लेकिन फिर भी मैंने फीस ज्यादा नहीं रखी हुई। प्लस एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मैंने डाल दिया, बल्कि दो एक्स्ट्रा ऑप्शन है इसके अंदर जो पहले नॉर्मली इतने नहीं होते थे। वो ये है कि इसकी पूरे दो महीने की एक ही दफा, इसमें पर मंथ का यार कोई सिस्टम है नहीं, ECAT के course में पर मंथ की सेंस बनती नहीं है। Normal first year second year को तो चलो फिर ठीक है, लेकिन ECAT में पर मंथ बनता नहीं है। अगर फिर भी पर मंथ दोगे तो आपको महंगा पड़ेगा। तो एक साथ आपसे फीस ली जाएगी पूरे दो महीने की, जो मैंने बताया कि हफ्ते में पांच क्लासेस, आप मल्टीप्लाई करके देख लो, चार हफ्ते होते हैं महीने के अंदर, तो ये बीस क्लासेस, चालीस क्लासेस होंगी डेढ़ डेढ़ घंटे की, और इसमें टाइम ज़ाया नहीं होगा क्योंकि आपको मैंने बताया ऑनलाइन कोई तफरी वफरी नहीं हो रही होती, आप प्रॉपर सीख रहे होते। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना टाइम मैं आप लोगों को दूंगा इस course के अंदर। बहरहाल तो फीस इसकी है साढ़े छः हज़ार पूरे दो महीने की, अगर आप बीस तारीख के बाद रजिस्ट्रेशन करवाते हो।
अगर आप आज वीडियो अपलोड हुई है, आज 10 तारीख है, 10 तारीख से लेके 20 जून के 12 बजे तक दोपहर, दोपहर 12 बजे से 20 जून, 20 जून दोपहर 12 बजे से पहले अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे तो आपके लिए फीस होगी साढ़े पांच हजार, ऑलमोस्ट 15% आपके लिए डिस्काउंट है। साढ़े पांच हजार फीस है पूरे 2 महीने की। आप यकीन नहीं कर सकती कितना ऑप्टिमल मैंने रखा हुआ है और जो आप लोग सीखने वाले हो वो बहुत काम का आने वाला है। कहीं और अगर आपको फीस कम लग रही है तो भाई जा, चले जाना, मुझे नहीं बोलना कि यार उसकी ज्यादा है उसकी कम है। मैंने आपको अपना बता दिया कि यार मैं क्या लेवल डिस्कस करने लगा हूँ, कितना टाइम मैं दे रहा हूँ, उस हिसाब से जितना कम हो सकता था मैंने रखा हुआ है। तो साढ़े पांच हजार फीस है अगर आप 20 जून की दोपहर 12 बजे से पहले पहले रजिस्ट्रेशन करवाते हो। 20 जून की दोपहर 12 के बाद रजिस्ट्रेशन करवाओगे, चाहे वो आप 25 जून को करवा रहे हो, आप जुलाई के स्टार्ट में करवा रहे हो, जुलाई के मिड में करवा रहे हो, फीस आपसे ली जाएगी साढ़े छह हजार पूरे 2 महीने की। तो श-, एक ही मकसद है, मैंने पहले कभी ऑप्शन नहीं दिया, अभी क्यों दिया, एक ही मकसद है कि मेजोरिटी बच्चे मेरे पास आए, क्योंकि जो course मैं, आ, पूरा बना रहा हूं इसमें जितने ज्यादा स्टूडेंट होंगे उतना अच्छा, अच्छे तरीके से मैं पढ़ा पाऊंगा। तो मेन ही फोकस है, that's why मैं चाह रहा हूं कि स्टूडेंट ज्यादा से ज्यादा आए। तो that's why मैंने ऑप्शन रखा हुआ है कि 20 तारीख के 12 बजे से पहले आओगे तो साढ़े पांच हजार, उसके बाद आओगे तो साढ़े छह हजार होगी जो नॉर्मल इसकी फीस है, ठीक है। तो अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आप लोग पहले आ सकते हो। इस तरह, अ, ग्रुप पे मैंने रखा हुआ है कि अगर 2 बच्चे या 3 बच्चे एक साथ आ रहे हैं तो आप लोगों के लिए मैं फीस कम कर दूंगा, वो मुझसे डिस्कस कर लेना, मैं आप लोगों को बता दूंगा उसमें। रही बात रजिस्ट्रेशन कैसे करवाओगे, भाई सिंपल Whatsapp नंबर है 0312-2247549, अ, डिस्क्रिप्शन में ही मेंशन होगा, अ, मेंशन होगा, आप इस पर कॉन्टैक्ट करना मुझसे, आ, बता देना कि सर मैं इंटरेस्टेड हूँ, मैं आपको अकाउंट डिटेल सेंड कर दूंगा। अकाउंट डिटेल जैसे सेंड होंगी, इजी पैसा, जैज़ कैश, बैंक अकाउंट, तीनों ऑप्शन है, आप सेंड करोगे। सेंड करने के बाद स्क्रीनशॉट लाजमी ले लेना, उसका स्क्रीनशॉट आप मुझे सेंड करोगे, साथ अपना नाम भी मुझे बता दोगे, that's it, आपकी रजिस्ट्रेशन हो गई। 20 तारीख को 12 बजे मैं इंशाल्लाह ग्रुप बनाऊंगा, उस ग्रुप में ऐड कर दूंगा, थोड़ी बहुत डिटेल में डिस्कस करूंगा, या शायद मैं 19 को ही ग्रुप बना दूं, थोड़ी इंस्ट्रक्शन आप लोगों को देनी है, वो करने के बाद, या 20 को मैं बनाऊं, 21 से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो जाए, इस तरह हम कर लेंगे। तो ग्रुप बनेगा, ग्रुप में सब बच्चे ऐड होंगे, फिर जब भी क्लास हुआ करेगी मैं एक लिंक सेंड किया करूंगा, उस पर क्लिक करोगे, क्लास ज्वाइन कर लोगे, that's it. तो बच्चों ये पूरा, आ, काफी काम की चीज है। ये वीडियो तो मेरे ख्याल में 15-16 मिनट की हो, लेकिन मैं पिछले 45 मिनट से बेस्ट, आ, रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रहा हूँ। बड़ी काम की वीडियो है, बड़ा काम का course होने वाला है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो मुझसे कॉन्टेक्ट कर लो। अल्लाह हाफिज़।